जय हिंद साथियों, इस वीडियो के अंदर आज मैं आपको बताऊंगा IBPS RRB के अंदर जो नई वैकेंसी आई है उसमें क्या सिलेबस रहने वाला है, क्या ग्रेजुएशन मांगी है, मेल फीमेल के लिए आपकी नौकरी पोस्ट कहां पर कार्यरत आप होंगे और किस तरीके से ये एग्ज़ाम जो है अदर बैंकिंग के एग्ज़ाम से काफ़ी सरल होने वाला है। दोनों में ही बहुत बोथ आर डिफरेंट. मतलब अगर आप किसी और बैंक की तैयारी करते हैं बी ओ, पी ओ या फिर क्लर्क के लिए, तो उस सब के लिए अलग you know syllabus होता है, लेकिन यहाँ पर जो है वो सिलेबस आपके अकॉर्डिंग है। अगर आपने यूपी पुलिस या फिर एसआई की भी तैयारी कर रखी है तो ऑलमोस्ट सिलेबस वहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं। कुछ नए टॉपिक बचेंगे जिनको आप अगर पढ़ लेंगे तो आप इस एग्ज़ाम में क्वालिफाई हो जाएंगे और किस पोस्ट पर जाकर के आपकी नौकरी लगेगी। तो सारी चीज़ें आपके जो डाउट हैं वो भी मैंने ले रखे हैं, तो उन सभी डाउट के ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी संख्या में यहाँ पर वैकेंसी है, मतलब पदों की संख्या 8611 है। इसमें उम्र जो वो 18 से 30 साल के बीच में है तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं। और इसमें जो एजुकेशन मांगा गया है वो ग्रेजुएशन लेवल मांगा गया है, मतलब अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। तो चलिए मैं कुछ चीज़ों के ऊपर आपकी बात करूंगा और जो ज़रूरी चीज़ें उन पर मैं डिस्कस करूंगा, जैसे इसका अप्लाई डेट कब से, सिलेबस क्या है, एज क्राइटेरिया, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है या क्वालिफिकेशन क्या है और जो नोटिफिकेशन आया उसके अंदर क्या है। ठीक है, तो चलिएगा ओके। यहाँ पर कुछ चीज़ें मैं आपको जल्दी से मेंशन कर देता हूँ ताकि ज़्यादा टाइम ना लगे और नोटिफिकेशन में ज़रूरी चीज़ों को तो मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Institute of Banking Personnel Selection IBPS ये करवाता है। IBP IBPS rural regional bank RRB okay recruitment 2023। ये क्या होता है कि ये जो आपकी नौकरी लगती है ज़्यादातर मतलब जो ग्रामीण बैंक होती हैं उनके अंदर आपकी नौकरी लगती है। ठीक है, जैसे आर्यवर्त बैंक है और आपने देखा होगा हर जगह आपने आर्यवर्त जो बैंक है उसको देख रखा होगा, तो बस वहीं पर आपकी जो है नौकरी लगेगी। ओके, इसके बाद में कुछ चीज़ें ज़रूरी हैं वो आपको मैं बता देता हूँ। जैसे कि इसका जो एप्लीकेशन चालू हो गया है वो 1 जून से हो गया है और 21 जून इसका जो है वो लास्ट डेट है और पेमेंट का लास्ट डेट है 21 जून। वही एग्ज़ाम डेट जो यानी पहला एग्ज़ाम होगा प्रीलिम्स जो होगा वो आपका अगस्त में होगा, एडमिट कार्ड आपके अगस्त से पहले आ जाएंगे और जो मेंस एग्ज़ाम होगा वो सितंबर में होने वाला है। फीस जो है वो एस सी एस टी या फिजिकल हैंडीकैप्ड के लिए 175 है, जनरल ओबीसी के लिए 850 रुपये यहाँ पर रखी गई है। बैंकिंग का ऑलमोस्ट आपने देख रखा बहुत ज़्यादा जो है वो चार्ज लिया जाता है। हमें लगता है यहीं से जो है धनवान होने वाले हैं वो, क्योंकि उनका सही बात है प्रॉफिट में उनका दिमाग चलता है। एज जो लिमिट है वो आपका ये जो 31/5/2023 जो है काउंट की जाएगी। ऑफिस असिस्टेंट के लिए जो एक पोस्ट है इसके अंदर, उसके अंदर 18 से 28 साल है। ऑफिस माफ़ी चाहूँगा, हाँ, ऑफिसर स्केल फर्स्ट में 18 से 30 है। सीनियर मैनेजर ऑफिसर इसके लिए 21 से 40 है। अदर पोस्ट के लिए ये आपका 21 साल से 32 साल के बीच में। ये नोटिफिकेशन सब ने रीड कर रखा होगा, लेकिन ज़रूरी चीज़ों को हम इसमें भी डिस्कस करने वाले हैं। ओके, चलिए अब मैं थोड़ा बहुत यहाँ पर आपकी जो पोस्ट के लिए वैकेंसी है उन पर एक बात मैं नज़र मार लेता हूँ। यहाँ पर देखिएगा ऑफिस असिस्टेंट की है। Office assistant it means you can say clerk, यानी क्लर्क यानी बाबू की नौकरी। यानी कि देखो इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी होती है पाँच हज़ार पाँच सौ अड़तीस। और यहाँ पर आपका जो ग्रेजुएशन है वो आपने अगर ग्रेजुएशन कर रखा है किसी भी से, B A, B S C, B com, किसी भी डिपार्टमेंट से कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और सामान्यतः सभी विद्यार्थी ऑलमोस्ट जो होते हैं वो ग्रेजुएशन कर लिए होते हैं, तो इसमें डिमांड नहीं है कि सब आपको बी एस सी ही होना चाहिए या बी ए होना चाहिए, ऐसी बात नहीं है। ऑफिसर स्केल फर्स्ट के लिए दो हज़ार चार सौ पिचासी है, जिसमें भी आपने अगर डिग्री कर रखा है, बैचलर डिग्री है, ग्रेजुएशन है, तो ग्रेजुएशन के थ्रू है, सॉरी, तो ग्रेजुएशन लेवल पर आपने कर रखा है तो आप इसका ओके। ऑफिसर स्केल सेकंड के लिए तीन सौ बत्तीस पोस्ट हैं। इसके बाद में ऑफिसर स्केल सेकंड है सिक्सटी सेवन है, जो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है। ये इस तरीके से आपके पास में ओके। देखो कितनी एक अच्छी, बहुत अच्छी वैकेंसी होती है कि ट्रेजरी ऑफिसर स्किल सेकंड, ये ट्रेजरी बहुत अच्छा जो है, आप जब नौकरी लग जाते हैं सरकारी नौकरी तो आपकी जो सैलरी तनख्वाह बनती है वो ट्रेजरी से बनती है, ठीक है। तो ये काफ़ी जो है अच्छा पद है, बहुत ज़रूरी पद है, मतलब बहुत ज़्यादा काम पड़ता है इनसे। तो चलिए कुछ नोटिफिकेशन की तरफ देख लेते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे एज जो है, जैसे मैंने आपको बता दिया एक जून 2023 से काउंट होगी, ये मतलब मैंने यहाँ पर नोट कर लिया है इसके ये नोटिफिकेशन में, ठीक है। कहीं पर भी कोई भी अगर डाउट होता है तो जो नोटिफिकेशन में होता है वो जो ऑथेंटिक होता है। इसके बाद में आपका जो एज जो यहाँ पर मांगा गया है, यानी ऑफिसर स्केल थर्ड के लिए सीनियर मैनेजर के लिए इक्कीस से चालीस है और मैनेजर के लिए इक्कीस से बत्तीस है, असिस्टेंट मैनेजर के लिए अठारह सौ तीस है। ऑफिस असिस्टेंट मतलब मल्टीपर्पज़, मतलब सारे काम करता है, मतलब क्लर्क होता है वो, ठीक है, वो अठारह से अट्ठाईस है, ठीक है। तो ये आपका मैंने एज वाला जो प्रॉब्लम है वो मैंने आपको बता दिया है। इसके बाद में यहाँ पर देखिएगा एजुकेशन क्या चाहिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या चाहिए। जैसे ऑफिस असिस्टेंट के लिए, क्लर्क के लिए आपके पास में बैचलर डिग्री होनी चाहिए, जैसे मैंने आपको बताया। और एक और चीज़, जहाँ मतलब जि, जिस भी चीज़, जिस क्षेत्र में आप फॉर्म भर रहे हैं उस क्षेत्र की लोकल लैंग्वेज आपसे आनी चाहिए। अगर आप यूपी में हैं तो आपको हिंदी आना चाहिए, ठीक है। तो हिंदी मतलब लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए, प्रेफरेंस होता है। इसके बाद में और आपके ये डिज़ायरेबल है, मतलब working knowledge of computer, computer की जानकारी होनी चाहिए। ज़रूरी नहीं कि इसका कोई सर्टिफिकेट आपके पास में हो, बस नॉलेज होनी चाहिए। और नॉलेज में अगर आपसे कोई हाँ या ना पूछे तो इसमें तो हम माहिर होते हैं, सबसे पहले बताते हैं हाँ या ना। तो ये मैंने आपको बता रखा है इसमें क्या क्या मांगा गया है, ठीक है। ओके, चलिए अब चीज़ें आगे हैं, ये मैं नोटिस आपके सामने रख दिया है। एप्लीकेशन फ़ीस मैंने आपको बता दिया, ऑफिसर स्केल फर्स्ट सेकंड या थर्ड हो उसके लिए आ, ये देखो S C S T physical handicap के लिए एक सौ पचहत्तर और बाकी आठ सौ पचास है। सेम यहाँ पर भी वही है, यानी ऑफिस असिस्टेंट के लिए एस सी एस टी के लिए एक सौ पचहत्तर है, बाकी आठ सौ पचास है, तो दोनों में कोई भी अंतर नहीं है।
इसके बाद में यहाँ पर हम ऑनलाइन एग्जाम की बात कर लेते हैं और ऑनलाइन एग्जाम जो होगा वो प्रीलिम्स होगा और प्रीलिम्स बस क्वालिफाई नेचर का है, ठीक है, इस पर मेरिट नहीं बनेगा, मेंस के आधार पर आपका मेरिट बनेगा। तो यहाँ पर आप देखिएगा ऑफिस असिस्टेंट के लिए यानी क्लर्क के लिए ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा और ये नेगेटिव मार्किंग भी है, zero point two I think zero point two five के बता दूंगा। यहाँ पर देखो आपका जो पहला टेस्ट होगा उसमें रीजनिंग आएगा, न्यूमेरिकल एबिलिटी आएगा, चालीस चालीस प्रश्न आएंगे चालीस चालीस नंबर के, मतलब अस्सी प्रश्न हो जाएंगे अस्सी नंबर के और ये आपका पैंतालीस मिनट का टाइम लिया जाएगा। इसके बाद में ऑफिसर स्केल फर्स्ट के लिए ये सिलेबस है, मतलब सिलेबस सेम है, टाइम भी सेम है। इसके बाद में देखिए मेंस में आपको बताता हूँ, मेंस भी ऑब्जेक्टिव होने वाला है ऑफिस असिस्टेंट के लिए, मतलब क्लर्क के लिए जो मेंस होने वाला है जिस पर आपकी मेरिट बनती है, नंबर आता है, उसके लिए सिलेबस देख लीजिएगा। Reasoning, computer knowledge, general general awareness, English language या हिंदी। देखो हिंदी या इंग्लिश दोनों में से आप एक चूज़ कर सकते हैं। चूज़ करेंगे हिंदी तो आपको हिंदी आपको मिलेगा देखने को, चूज़ करेंगे इंग्लिश तो आपको इंग्लिश देखने को मिलेगा। तो जिनकी इंग्लिश कमज़ोर होती है वो इस पेपर को आराम से कर सकते हैं, मतलब इंग्लिश को छोड़ दीजिए, हिंदी ऑप्ट करेंगे तो हिंदी ऑप्ट करने का मतलब है कि आपका पेपर जो इंग्लिश सेक्शन होता है, इंग्लिश के सवाल जवाब आते हैं, वन वर्ड, सिनोनिम, सेंटर, वो नहीं आएंगे, वाक्य रचना, वाक्य शुद्धि, ये सब आएगा। इसके बाद न्यूमेरिकल एबिलिटी है, मतलब दो सौ प्रश्न रहने वाले हैं दो सौ नंबर के और दो घंटे का आपके पास में टाइमिंग होने वाला है। ओके, तो देखो ऑफिसर स्केल फर्स्ट के लिए ये आप ये उनका जो है वो सिलेबस है। देखिएगा जैसे मैं यहाँ पर मैंने आपको एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जैसे फोर ए और फोर बी लिखा हुआ है, इसमें आप कंफ्यूजन मत रहना। ये नीचे उन्होंने समझाया कि फोर ए और फोर बी का मतलब क्या होता है। फोर ए फोर बी देखो, candidate can opt either four A और फोर बी, मतलब हिंदी या इंग्लिश दोनों में से एक जो है वो सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं। पेपर तो दोनों ही मोड में आता है। अब देखिएगा सिंगल लेवल एग्जामिनेशन ये भी ऑब्जेक्टिव होने वाला है, मतलब ये मेंस है और ये आपका सिलेबस यहाँ पर रहने वाला है, तो सिलेबस आप देख लीजिएगा। ओके, इसके बाद में हम बात कर लेते हैं आपका, ओके वही है पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर्स, आपका 0.25 का जो नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर लगेगा, तो इस नेगेटिव मार्किंग को भी थोड़ा सा आप ध्यान बना करके रखिएगा। इसके बाद में एक और चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ, जैसे यहाँ पर बात करते हैं, एक सेकंड मैं ऑफिस असिस्टेंट पर थोड़ा ध्यान दूंगा, क्योंकि ऑलमोस्ट विद्यार्थी ऑफिस असिस्टेंट के लिए फॉर्म भरते हैं और <clears throat> सामान्यतः क्योंकि अब देखिएगा यूपी पुलिस में अगर आपने तैयारी कर रखा होगा तो बताओ क्या रीजनिंग नहीं आती है? रीजनिंग आती है, मतलब आप चालीस में से अड़तीस उनतालीस तो कर ही लेंगे, एक छोड़ दिया मैंने। कंप्यूटर नॉलेज, कंप्यूटर के भी जो है सवाल आते हैं, लेकिन कंप्यूटर का यहाँ पर पोर्शन बहुत ज़्यादा है, चालीस प्रश्न आने वाला है, मतलब कंप्यूटर पूरा आएगा। और क्योंकि बैंकिंग की नौकरी है तो इसलिए आपको कंप्यूटर का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, ठीक है, इसकी नॉलेज तो होनी चाहिए, लेकिन साथ ही में आपको कंप्यूटर भी बेस्ट नॉलेज, बेस्ट अच्छे टीचर से जो है पढ़ना पड़ेगा, ताकि आप ये चालीस प्रश्न हैं और तुम्हें पता है चालीस प्रश्न चालीस नंबर के हैं, मतलब ये काफ़ी वेटेज है। और ऐसे में अब देखिए दो सौ में से आप अगर कंप्यूटर का एक भी नहीं किया तो एक सौ साठ, मतलब सोचिए जो एक सौ अस्सी और एक सौ लाएंगे, चयन तो उनका होगा। तो ऐसे में आपको ऐसा कोई सब्जेक्ट या टॉपिक नहीं छोड़ना है जिससे आपको लगता है कि हाँ हम इससे पिछड़ जाएंगे। इसके बाद में जनरल अवेयरनेस होती है। अब जनरल अवेयरनेस करंट अफेयर पढ़िएगा या फिर जनरल जीके स्टैटिक जीके पढ़िएगा, उससे अच्छा हो जाएगा। इंग्लिश हिंदी का जो प्रॉब्लम होता है वो एकदम खत्म हो चुका है। इंग्लिश हिंदी में से आप एक को चूज़ करेंगे, वैसे है जैसे यूपी पुलिस में इंग्लिश थोड़ी आता है, हिंदी आता है, यस और नो। वैसे जैसे एसएससी जीडी में हिंदी भी आता है और इंग्लिश भी आता है, लेकिन दोनों में से एक चूज़ करना होता है तो आपको पेपर में एक देखने को मिलता है। न्यूमेरिकल एबिलिटी सामान्यतः गणित के छोटे छोटे सवाल आएंगे और यहाँ पर उनकी भी संख्या जो है वो चालीस रहने वाली है। Is that clear? तो कोई भी मन में जो है डाउट आपका नहीं बनना चाहिए। तो मैंने पूरा सिलेबस आपको जो है एक समझा दिया है। कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट करिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।